Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों, अगर आप बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन उत्तर प्रदेश के किसी भी परिषदीय विद्यालय में बतौर शिक्षक शिक्षिका भाई बहन अपने दायित्वों एवं कर्तव्यों का कुशलतापूर्वक निर्वहन कर रहे हैं तो ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये लेटेस्ट अपडेट्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव होने जा रहा है। दोस्तों, निपुण असेसमेंट टेस्ट उत्तर प्रदेश सरकार दोस्तों करा रही, जिसके तहत कक्षा एक से लेकर के आठ तक के बच्चों का मूल्यांकन होना है। जहां कक्षा एक से तीन तक के जो भी बच्चे हैं उनका जो मूल्यांकन है उसमें शिक्षक सहयोग करेंगे। शिक्षक वाकई कक्षा एक से आठ तक सहयोग करेंगे। शिक्षकों के सहयोग के बिना ये परीक्षा संभव नहीं है। तो सभी को दोस्तों सहयोग करना है, सभी को मिशन मोड पे काम करना है। लेकिन कक्षा एक से तीन की अगर हम बात करें तो वहाँ पे बच्चे छोटे हैं और राज्य परियोजना कार्यालय द्वारा निर्देशित है कि शिक्षक बच्चों से फीडबैक लेकर के उनके ओ एम आर शीट को फिल करेंगे और उसको स्कैन करेंगे। वहीं चार से जो आठ तक की परीक्षा होगी वो लर्निंग आउटकम बेस्ड परीक्षा है, जिसमें बच्चे ही अपने रेस्पॉन्सेस को डार्कन करेंगे। यानी कक्षा चार से लेकर के ऊपर की कक्षाओं में जो परीक्षा होगी उसमें बच्चों को कंपोजिट जो धनराशि विद्यालय प्रबंध समिति के खातों में गई है उसमें पाँच रुपये प्रति बच्चे के हिसाब से आप dark blue sorry dark black ball point pen purchase करके बच्चों को दे सकते हैं। इस तरीके से निर्देशित है और बच्चे ही उसे डार्कन करेंगे। हाँ, बच्चे कुछ वीक भी हो सकते हैं, कुछ बहुत ही फास्ट लर्नर हो सकते हैं, तो ऐसी स्थिति में शिक्षक बिल्कुल बच्चों का सहयोग करेंगे। कोशिश करेंगे कि एक दो दिन पहले ही बच्चों को रिहर्सल करा दिया जाए, ड्रिलिंग करा दिया जाए, ताकि जो स्लो लर्नर्स हैं, जो कि बच्चे वीक हैं, वो भी अपनी रफ्तार पकड़ने मुख्य धारा में आ जाएं। तो कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो कि यूट्यूब सेशन राज्य परियोजना कार्यालय समग्र शिक्षा विद्या भवन निशातगंज लखनऊ के माध्यम से मिली हैं। और ये यूट्यूब सेशन से जो महत्वपूर्ण सार है, जो महत्वपूर्ण बातें हैं, वो हर एक शिक्षक शिक्षिका भाई बहन के लिए महत्वपूर्ण है। जहाँ भी निपुण टेस्ट होने वाले हैं उसके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। प्रत्येक शिक्षक शिक्षिका भाई बहन को इसको सुनना चाहिए, जानना चाहिए और अपना सुनने जानने के बाद ही इस वीडियो को अन्य शिक्षक शिक्षिका भाई बहनों तक जरूर साझा करना चाहिए, ताकि उन्हें ये एहसास हो सके, उन्हें ये जानकारी हो सके कि आखिर सरकार निपुण असेसमेंट टेस्ट क्यों करा रही है, क्यों ये परीक्षाएं बड़ी महत्वपूर्ण हैं।
और आगे के लिए ये किस रूप में महत्वपूर्ण होने जा रही हैं। तो दोस्तों, बिना देर किए आते हैं और हम देखते हैं कि निपुण असेसमेंट टेस्ट उत्तर प्रदेश सरकार जो करा रही है उसके पीछे मंशा क्या है। दोस्तों, नेट पर आयोजित यूट्यूब सेशन आज हुआ 22 नवंबर 2022 को अपराह्न एक बजे। राज्य परियोजना कार्यालय द्वारा ये यूट्यूब सेशन आयोजित हुआ, जिसमें ये बात निकल के आई कि यह लर्निंग लेवल पर बेसलाइन डेटा कलेक्शन के लिए एक असेसमेंट है। ये असेसमेंट पूर्ण पारदर्शिता एवं सूचिता के साथ संपन्न आपको कराना है। और त्रैमासिक असेसमेंट टेस्ट क्यों ज़रूरी है, या निपुण लक्ष्य के प्रति हमारी वर्तमान प्रगति जांचने के लिए है, या हमारी अगली तिमाही के लिए लक्ष्य निर्धारित करेगा। इसी के आधार पर जनपद आधारित फोकस्ड गतिविधियों का संचालन भी किया जाएगा। आ, कक्षा एक से आठ तक सभी कक्षाओं के छात्रों का दोस्तों आकलन होना है, जैसे कि आप सभी जानते हैं। आकलन ओ एम आर शीट पर होगा, सरल ऐप के माध्यम से होना है, जहां कक्षा एक से तीन तक हर बच्चे का आकलन अध्यापक करेंगे, वह ओ एम आर शीट भी भरेंगे और वहीं कक्षा चार से आठ तक के बच्चे खुद ही उसे हल करेंगे, ओ एम आर को भरेंगे। सभी ओ एम आर स्कैन का कार्य अध्यापक का ही होगा। सब्जेक्ट चयन में मंडल का नाम और सेट नंबर का ध्यान रखना है, गलत चयन आपको कतई नहीं करना है। स्कैनिंग में फ़ोन आपको लैंडस्केप मोड पे रखना है। ओके, जो भी मोड है वो लैंडस्केप मोड पे ही आपको मोबाइल को रखना है। जो छात्र आए नहीं हैं उन्हें एब्सेंट आपको चिन्हित करना है। कक्षा एक से तीन तक की अगर हम बात करें तो कक्षा एक से तीन में हर बच्चे का प्रश्न पत्र अलग-अलग नहीं होना है और यह बच्चों को वितरित नहीं करना है, अतः इनकी संख्या आप तक कम आई है। हर बच्चे का नहीं होना है। दोस्तों, जैसे कि बात हो रही है, एक ओ एम आर शीट में तकरीबन आठ बच्चे आ जाएंगे। आठ बच्चे के ऊपर एक क्वेश्चन पेपर आया हुआ है। ऐसा नहीं कि इंडिविजुअली आपके कक्षा में बच्चे नामांकित हैं तो हर बच्चे के लिए प्रश्न पत्र नहीं आएगा। आठ बच्चों के ऊपर एक प्रश्न पत्र रहेगा। पूरे प्रदेश में कक्षा के सेक्शन को आपको एक ए ही भरना है। तो पूरे यूपी में दोस्तों जो कक्षा का सेक्शन है उसे ए भरना है आपको। प्रत्येक छात्र की यूनिक आईडी सरल ऐप पर उपलब्ध है, उसे एक दिन पहले ही लिस्ट अप आपको कर लेना है, सूचीबद्ध कर लेना है। बच्चा उत्तर सही देता है तो गोला भरे, अन्यथा उत्तर गलत होने पर, उत्तर न ज्ञात होने पर आप उसे खाली छोड़ दें। जहां कक्षा चार से आठ की बात है तो बच्चों को प्रश्न पत्र हल करने का आपको पर्याप्त समय देना है। जब बच्चे प्रश्न पत्र हल कर लें तभी ओ एम आर शीट का वितरण करें। एक ओ एम आर शीट पर एक ही छात्र अंकित होगा। ओ एम आर शीट छात्र स्वयं भरेंगे। यदि मूल सूचना भरने में छात्र को कठिनाई आती है तो अध्यापक सहायता कर सकते हैं। यह ध्यान रहे कि बच्चे की आईडी गलत नहीं भरी जाएगी। बच्चे यह पहले से सिखाएं कि वह गोला ठीक से भरे। जी हाँ दोस्तों, डार्कन करना, गोले को कैसे काला करना है, इसको तो आपको शुरू में पहले से ही सिखाना होगा। जब सब बच्चे ओ एम आर शीट भर लेंगे तब हर बच्चे की ओ एम आर शीट उसके नाम के कॉलम में सरल ऐप पर स्कैन करनी है। जब सभी मार्कशीट स्कैन हो जाए और स्कैन स्टेटस की संख्या प्रदर्शित होने लगे तो सेव ऑल स्कैन का विकल्प चयन करें। कक्षा में संख्या अधिक हो तो 20-20 के बैच में स्कैन करें। अधिक संख्या होने पर अपलोड होने में समस्या आती है। यदि गलती से सेव पहले चयन हो जाए तो घबराए नहीं, दोबारा स्कैन करके फिर स्कैनिंग कर सकते हैं। जी हाँ, दोबारा आप स्कैन कर लीजिए, फिर सेव कर सकते हैं। कोई भी समस्या होने पर बेझिझक अपने S R G E R P शिक्षक संकुल, तकनीकी शिक्षक संकुल से फ़ोन पर बात कर लें। प्रश्न पत्र में जितने प्रश्न हैं उतने गोले भरे जाने हैं, शेष खाली छोड़ दिए जाएंगे। स्कैन करते समय डाटा गलत है तो स्वयं ठीक करें। शत प्रतिशत विद्यार्थियों का आकलन आपको करना सुनिश्चित करना है और इसे आपको अभिभावकों में भी साझा करना है। असेसमेंट टेस्ट होना है, इसके बारे में अभिभावकों को भी बताना है। खाली छोड़ दिए जान, जाना है दोस्तों, जो खाली प्रश्न है उसे छोड़ देंगे। स्कैन करते समय डाटा गलत है तो स्वयं ठीक करेंगे। और, और दोस्तों यहाँ पे बात हो रही टीम भावना से आपको काम करना है। ये संदेश आप सभी अध्यापकों तक आपको साझा भी करना है। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.